क्योंकि यहाँ पर फसल अच्छी होने की उम्मीद है, इवन एज यहाँ पर बारिश ज़्यादा हुई है और MSP के नीचे चलते भावों को सपोर्ट करने के लिए अब सरकार की तरफ से हमने स्टेप भी आता हुआ देखा है। राजेश जी नमस्कार, स्वागत है आपका cnbc awaaz पर। सबसे पहले तो आप इस स्टेटमेंट को, अनाउंसमेंट को कैसे देखते हैं और कितनी फीजिबिलिटी है इसकी?
अ, जो government ने MSP डिक्लेयर की है और उसके बाद अगर आज की तारीख में अ, मंडियों के भाव देखा जाए तो आज सुबह अ, मंडी में जो भाव खुले हैं महाराष्ट्र में चौवालीस सौ लेके फोर्टी फोर हंड्रेड से लेके फोर्टी सेवन हंड्रेड तक के भाव आज मंडी में खुले हैं, जो करीब परसों से के मुताबिक approximately fifty to hundred rupees down है। अ, तो आज की तारीख में अ, ये पोजीशन है। या
हम्म। राजेश जी, आपको क्या लगता है सरकार कितना प्रोक्योर यहाँ पर कर पाएगी? क्योंकि जिस तरह से हमने सरकार को काफ़ी सारी commodities में पॉलिसीज़ के तहत यहाँ पर डायरेक्टली मार्केट्स में उतरता हुआ देखा है, आप इसको फीजिबिलिटी के लिहाज से कैसे देखते हैं?
हम्म। या फिजिबिलिटी तो है थोड़ी बहुत।
ओके। हम्म।
हाँ, government कुछ ना कुछ तो अ, करेगी। आज जब ये उन्होंने डिक्लेयर किया है तो अभी कैसे प्रोक्योरमेंट करती है और कब ये प्रोक्योरमेंट शुरू होता है अ, वो देखने की बात है।
हम्म।
और उस उस समय सीड के क्या भाव है तो वो हिसाब से फार्मर अ, शायद आगे आके अ, देंगे government को, या तो वो डायरेक्टली प्लांट वाले को बेचेंगे।
हम्म।
लेकिन जब ये अ, नया क्रॉप शुरू होगा तब अ, भाव के ऊपर अ, खास डिपेंड रहेगा फार्मर सेलिंग।
हम्म।
या
राजेश जी, साथ ही साथ ऐसा भी माना जा रहा है कि महाराष्ट्र में ऑफ कोर्स यहाँ पर आगे जाकर इलेक्शंस हैं और काफ़ी कुछ as of now Maharashtra centric होता हुआ हमने देखा है काफ़ी चीज़ों में, स्पेशली एग्रीकल्चर commodities में भी।
या या
आप कहेंगे ये एक और स्टेप है इस तरफ?
या definitely it can be.
<laughs> All right, अतुल चतुर्वेदी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अतुल जी, आप कैसे देखते हैं ये स्टेप? और राजेश जी से मैं वही पूछ रही थी कि अगेन एक और इंटरवेंशन सरकार की तरफ से, ऑफ कोर्स इस वक्त यहाँ पर किसानों को सपोर्ट करने की ज़रूरत है, लेकिन आ, कैसे देखते हैं आप ये स्टेप और इसकी फिजिबिलिटी और government डायरेक्ट इंटरवेंशन?
ये तो ये थोड़ा अजीबोगरीब लग रहा है, क्योंकि ये जो ऑब्जेक्टिव है government का <clears throat> कि soyabean के प्राइसेस ऊपर हों, <clears throat> उसका बड़ा सिंपल तरीका था कि आप एडिबल ऑयल की इंपोर्ट ड्यूटीज को बढ़ा देते तो ऑटोमेटिकली उसका रिफ्लेक्शन मार्केट में अ, soyabean के प्राइसेस में दिखाई देता।
हम्म।
पर हैविंग सेड that, हम लोग एक्सपेक्ट करते थे शायद भावांतर स्कीम लागू होगी, बट वो तो भी दिखाई नहीं दे रही है। तो government will procure, and मैं समझता हूँ ये ज्यादा कंसंट्रेशन महाराष्ट्र में रहेगा, विदर्भा एरिया में इनकी प्रोक्योरमेंट ज्यादा रहेगा, क्योंकि विदर्भ मतलब Maharashtra is going to be facing elections.
हम्म। हम्म।
समझता हूँ ज्यादा करके ये किसानों का थोड़ा विदर्भा वालों के लिए फायदा हो सकता है, पर उसका नतीजा ये भी होगा कि महारा जो मध्य प्रदेश का भी माल है ना, वो स्लिप करके विदर्भा जाएगा गवर्नमेंट की डिलीवरीज में।
हम्म। <laughs> ऑल राइट राजेश जी, आप इसकी पॉसिबिलिटी कितनी देखते हैं?
जैसे अतुल जी ने बताया, महाराष्ट्र में शायद प्रोक्योरमेंट ज्यादा हो सकता है। या
और वो ऐसा क्यों होगा?
Just looking at the elections. Yeah.
राजेश जी, तो कितना आप कहेंगे ये इलेक्शन ड्रिवन है और कितना फार्मर सेंट्रिक है?
It's a tricky question, I would say.
<laughs> All right. अच्छा, ये बता दीजिए राजेश जी कि इस स्टेप से अब कितना सपोर्ट आता हुआ देखेंगे हम प्राइसेस को?
प्राइसेस में शायद थोड़ा सपोर्टिव तो थोड़ा सपोर्ट मिलना चाहिए, क्योंकि आज सोयाबीन की अगर बात करें तो soybean has become a preferred oil actually, क्योंकि सबसे सस्ता ऑयल आज सोया है मार्केट में, तो वो भी एक उसको सपोर्ट देता रहेगा।
हम्म। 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 राजेश जी, कितनी किस तरह की फसल एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस बार?
फसल में इस समय next for the coming year we expect around 107 lakh tons compared to 102 for the for the previous year.
हम्म।
फसल थोड़ी ज्यादा है इस समय।
और इसके इसको मिला के कितनी किस तरह की अवेलेबिलिटी हो जाएगी बाजार में?
बाजार में 107 plus will be having a carry over of around 8 to 10 lakh tons.
Hmm.
So total availability will be around maybe somewhere between 115 to 120.
Hmm.
Yeah.
Okay. अतुल जी, जैसे आपने कहा कि इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा देना या फिर भावांतर लेके आना यहाँ पर ज़्यादा आसान होता और शायद एक लॉन्ग टर्म भी यहाँ पर व्यू होता। प्रोक्योरमेंट सरकार की ऑफकोर्स बफर स्टॉक बनाने की यहाँ पर हमेशा से रणनीति रही है कई काफ़ी सारी commodities को लेकर। सोयाबीन ही नहीं, उड़द की भी खरीदारी इसी तरह से यहाँ पर होने वाली है, तो काफ़ी हद तक दालों पर और खाने के तेलों पर सरकार की यहाँ पर नज़र है। आप सामने फेस्टिवल सीजन डिमांड किस तरह से देखते हैं और आपको लगता है कि इसका एक फॉलो थ्रू स्टेप आ सकता है?
नहीं, मैं केवल एक ही चीज बोलना चाहता हूं कि आज की तारीख में गवर्नमेंट को सारी चीजें प्रोक्योर करने की कोई औचित्य नहीं है और कितना आप प्रोक्योर कर लेंगे, तो ultimately you will have to make the situation such कि मार्केट फोर्सेस ही बाजार को उस लेवल पे ले आए। अगर आज आप चाहते हैं कि बाजार थोड़ा तेज हो और ऑब्वियसली आज अगर मतलब समझ लीजिए।
मिनिमम सपोर्ट प्राइस से काफी नीचे बिक रहा है सोयाबीन, तो अगर गवर्नमेंट चाहती है कि उसको सपोर्ट करे तो कोई तरीका, सबसे आसान तरीका है कि एडिबल ऑयल की आप ड्यूटीज बढ़ा दीजिए तो ऑटोमेटिकली वो सेव वो हो जाएगा जो ऑब्जेक्टिव आपका है। पर इसके साथ साथ गवर्नमेंट को ये भी सोचना पड़ता है कि कहीं बाजार ज्यादा तेज ना हो जाए और फेस्टिवल भी खूब सर पे है। मैं समझता हूँ ये बैलेंसिंग एक्ट काफी <laughs> गवर्नमेंट को करनी पड़ती है। पर इसमें simple thing is in my view कि आप इंपोर्ट ड्यूटीज बढ़ा दीजिए तो ऑटोमेटिकली बाजार उस लेवल पे होगा। पर मेरे हिसाब से सोयाबीन के कंटेक्स्ट में एक और जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई है कि आज सोयाबीन मील का disposal has become a big issue और उसमें डीडीजीएस भी है और ये सारी चीजें जो हैं, तो सोयाबीन मील का जो रियलाइजेशन आज की तारीख में है इंडस्ट्री को, वो इतना ज्यादा कम हो गया है कि वो industry is not in a position to pay minimum support prices और व्हाटएवर। तो भावांतर would have been the best bet and government would not have been saddled with stocks जो आप हो सकता है आने वाले दिनों में गवर्नमेंट के गले में आए।
ऑल राइट अतुल जी, तो पहले सरकार कंज्यूमर के लिए सोच रही थी, अब यहाँ पर किसान के लिए सोच रही है। आशा है इंडस्ट्री के लिए भी हम ज़रूर यहाँ पर कुछ जल्दी आता हुआ देखेंगे, लेकिन अंटिल देन बहुत शुक्रिया राजेश जी आपका और अतुल जी आपका साथ जुड़ने के लिए और वो डिटेल में हमें समझाने के लिए। इसी के साथ एक ब्रेक का भी समय है, लौटेंगे तो।